लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। समर्थन चैनल at the rate Thuniel dot podcast लोग। सोया तला हुआ भेड़ का बच्चा। McDonield's पॉडकास्ट द्वारा थूनियल पॉडकास्ट पर व्यंजनों को सुनने के लिए आपका स्वागत है। ईस्टर आ रहा है और मैं मेमने का स्वाद चखना चाहता हूँ। इसलिए मैंने तले हुए नाशपाती, उबले हुए छोटे आलू और हरे प्याज के साथ संयुक्त सोया तला हुआ भेड़ का बच्चा चुना। यह आकर्षक है, है ना? संघटक चार लोगों की सेवा करता है। दो पीस मेमने के चॉप, लगभग 350 ग्राम। दो बड़े चम्मच मक्खन या मार्जरीन। छह बड़े चम्मच सिरप। तीन बड़े चम्मच मीठी सोया सॉस, केचप मेयोनीज। एक बड़ा चम्मच सफ़ेद वाइन सिरका। दो बड़े चम्मच भुना हुआ तिल। आपको इसकी भी आवश्यकता होगी। बारह बड़े चम्मच छोटे आलू। एक बड़ा चम्मच मक्खन तलने के लिए। दो शल्क बारीक कटा हुआ। आपने ऐसा किया है। चरण एक। पसलियों के बीच एक तेज चाकू डालकर भेड़ के बच्चे को टुकड़ों में काट लें। प्रत्येक कटलेट पर मेमने के दो टुकड़े छोड़ दें। स्टेप दो। पैन गरम करें और ज़्यादातर मक्खन डालें। जब यह बुदबुदाना बंद कर देता है तो यह मक्खन के पैन में मांस डालने के लिए पर्याप्त गर्म होता है। नमक और काली मिर्च डालकर दोनों तरफ से सुनहरा भूरा होने तक तलें। कटलेट को हीटप्रूफ डिश पर रखें। चरण तीन। सॉस के लिए सभी सामग्री को एक छोटे सॉस पैन में मिलाकर उबाल लें। जब मिश्रण गाढ़ा हो जाए तो इसे मांस के ऊपर डालें और पलट दें। मांस फिर से तो मांस के सभी पक्ष अच्छी तरह से अवशोषित होते हैं। चरण चार। पैन को ओवन के मध्य डिब्बे में 125 डिग्री सेल्सियस पर रखें। एक फ्राइंग थर्मामीटर का उपयोग करें और तब तक मॉनिटर करें जब तक आप चाहते हैं। मेरा मतलब है सबसे कम 55 डिग्री सेल्सियस है। औसतन 60 और 65 डिग्री सेल्सियस के बीच। औसत प्लस 70 डिग्री सेल्सियस है। अच्छा किया 75 डिग्री सेल्सियस है। स्टेप पाँच। आलू को नरम होने तक पकाएं। चरण छः। नाशपाती को छह स्लाइस में विभाजित करें और कोर को हटा दें। नाशपाती सेवई को एक गर्म पैन में बाकी मक्खन के साथ तब तक भूनें जब तक कि वे सिर्फ कोमल न हो।
एक छोटी सी टिप, तिल को कैसे भूनना है। तिल को एक सूखे पैन में डालें, इसे तेज आंच पर तब तक भूनें जब तक कि तिल एक सुंदर सुनहरे रंग का न हो जाए। छोटे उबले आलू, तली हुई नाशपाती और बारीक कटे हुए शल्क के साथ एक बड़ी प्लेट पर मेमने के चॉप्स को व्यवस्थित करें। बचे हुए ग्लास को ऊपर से डालें। एक गिलास रेड वाइन के साथ एक स्वादिष्ट भोजन आपका इंतजार कर रहा है। मैं रात के खाने का इंतजार कर रहा हूं और मैं आज रात इसका लुत्फ उठाऊंगा। नीचे साइन अप बटन पर क्लिक करें। इसके बजाय तुम मुझे गले लगाओ और मुझे एक चुंबन दो। धन्यवाद। आपको स्वादिष्ट रात्रिभोज की शुभकामनाएं। साभार McDonield's Thuniel.